हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं Amol Kasar आपके साथ C S yes company secretary इस प्रोफेशनल एग्जाम से रिलेटेड बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें लेके जुड़ चुका हूँ। बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्हें इस कोर्स के बारे में अपडेट चाहिए, एक प्रॉपर ऐसे सॉल्यूशन चाहिए, सजेशंस चाहिए कि सर एक्चुअली ये होता क्या है, क्या स्टेजेस है। जस्ट कुछ मिनटों पहले मैंने एक वीडियो पोस्ट किया जहां पे मैंने C A, C S, C M A का एक कंपैरिजन दिया हुआ। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम सिर्फ सी एस के बारे में बात करेंगे, उसके वेबसाइट को समझेंगे, अ, कैसे आपको इनरोल करना है, उसमें स्पेसिफिक वीडियो बना दूंगा कि कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, वो सी एस का हो, सी एस का हो या सी एम ए, ऑनलाइन ही करना होता है घर से। बट अब समझते हैं सर न्यू सिलेबस की बात, और मोटे-मोटे तौर पे कुछ बातें अगर मैं बता दूं दोस्तों कि एक बात को मैं नोट डाउन कराना चाहूंगा। पहले एग्जाम के बारे में मैं कहूंगा आपको, जो आपको पता है कि C S double E T, yes sir, entrance test है ये। दो सौ मार्क्स का टेस्ट होता है सर, जिसमें से आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स लाना जरूरी है। अगर आपको सौ मार्क्स मिलते हैं तो आप पास हो और आप सेकेंड लेवल के लिए एलिजिबल हो गए। Negative marking, there is no negative marking sir, कोई भी गलत आंसर से आपका कोई भी मार्क्स नहीं जाने वाला। आप मतलब जितने भी एमसीक्यूज है दो सौ के दो सौ आप अटेम्प्ट करके आना सर। कितने सब्जेक्ट होते हैं? चार सब्जेक्ट होते हैं। मोड क्या है सर? ऑनलाइन है, आप अपने यहाँ पे घर पे बैठ के एग्जाम दे सकते हो, प्रोवाइडेड that आपके पास लैपटॉप होना चाहिए सर। मोबाइल पे ये हम दे सकते हैं क्या? आंसर is no. दोस्तों न्यू सिलेबस की बात कर रहा हूँ, ये देखो जो नवंबर ऑनवर्ड आपको एप्लीकेबल होगा, और ये समझना बहुत जरूरी है क्योंकि कोर्स अपडेट हो रहा है तो आपने अपडेटेड कोर्स में ही शिफ्ट होना चाहिए। ओल्ड और न्यू में क्या फर्क है सर? तो यहाँ पे एक देखिए, बहुत बच्चों को कंफ्यूजन हो रहा है कि सर आ, पहला subject fifty marks, okay, current affair thirty marks का है, बहुत सिंपल सा सब्जेक्ट है। Economics and business environment fifty marks, but sir ये लीगल एप्टीट्यूड क्या मैथ्स से क्या सत्तर मार्क्स का पूरा का पूरा? नहीं दोस्तों, legal aptitude, logical reasoning, quantity quantitative aptitude, ये जो एल आर है ना, ये समझो ये ये तो लॉ ही है आपका, लीगल एप्टीट्यूड, कॉन्स्टिट्यूशन और बहुत सारी सिंपल, तो लीगल लॉ का पार्ट है ऐसे समझ के चलो। लॉजिकल रीजनिंग बहुत सिंपल है, और ये जो बीस मार्क का पार्ट है वो additional I think so add किया है, लेकिन डरने की बात नहीं, कोई प्योर इतना मैथमेटिक्स नहीं डाल दिया है, तो डरो मत। ये मैं न्यू सिलेबस की बात कर रहा हूँ दोस्तों, तो समझिए चीजों को, पैटर्न को समझिए। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है सर, आप ट्वेल्थ बेसिस पे दे सकते हो, दो घंटे का टेस्ट रहेगा, टू हंड्रेड मार्क्स, और दो घंटे में आपको सारे के सारे एमसीक्यू सॉल्व करने हैं दोस्तों। याद रखिए। कुछ और बातें मैं आपको बताना चाहूंगा, बहुत बच्चों को ऐसे है सर कि हम एग्जाम तो देंगे ऑनलाइन, ये देखो ये करंट जो सिनारियो है, मतलब ओल्ड सिलेबस जिसे मैं बोलूंगा, इस पे ऐसा विषय है। बिजनेस कम्युनिकेशन थर्टी फाइव क्वेश्चन आते हैं, यस दोस्तों ये याद रखिएगा। अब कैसे सर, एक मार्क्स के लिए एक क्वेश्चन नहीं, कुछ क्वेश्चन दो मार्क्स के लिए आएंगे, कुछ क्वेश्चन एक मार्क्स के लिए आएगा, ऑनलाइन ही है सर, तो आपको थर्टी फाइव क्वेश्चन देना है एज पर रिसेंट जो भी अपना करिकुलम है उसके हिसाब से। एनीवेज आगे बढ़ते हो, पहले मैं आपको ये बात बता देना चाहूंगा कि आपको जो भी लैपटॉप है, जो भी डिवाइस है, उसका क्या रिक्वायरमेंट है, समझिएगा दोस्तों। जस्ट अ सेकेंड।
स्पेसिफिकेशन ही देता हूँ मैं कि लैपटॉप में क्या क्या चाहिए आपको, आप कहाँ पे जाके एग्जाम दे सकते हो, क्या चीज़ है, सब आपको इसी पर्टिकुलर वीडियो में पता चल जाएगा। Yes sir, see this one क्या कहा है, technical requirement for candidate appearing CSEET through remote protocolling mode, मतलब ऑनलाइन आपको घर पे बैठ के एग्जाम देना है, आप साइबर कैफे में जाके दो, जो भी है, जो भी कैंडिडेट के पास डिवाइस होना चाहिए, डेस्कटॉप या तो laptop, browser Google Chrome version 8.0 and above. देखो video audio, webcam and good quality mic is required, enable webcam and mic under what chroma setting extension. तो भाई आपका भी वहां पे कंटिन्यूअस वीडियो वो ऑब्जर्व करते हैं, ऐसा नहीं कि घर पे बैठ के देना है तो सर हमारा वीडियो बंद रहेगा लैपटॉप का, नहीं सर, वो मॉनिटरिंग फिर भी करने वाले हैं। मतलब आप घर पे बैठ के दे रहे हो तो ऐसे मत समझना सर कि कोई तो एक you know कि बहुत बच्चों का मिसकंसेप्शन होता है कि सर ऑनलाइन मतलब ऐसे कि एक पीडीएफ आ जाएगा या वेबसाइट कुछ तो एमसीक्यूज आएगी हमको मोबाइल पे सॉल्व कर ले ले, नहीं, ये सिस्टमैटिक, ये तरीका समझिए। आपको अगर सर आपके इर्द गिर्द कोई घूम रहा है, ज्यादा आवाज आ रही है, फिर भी आपको इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा और आपका एग्जाम कैंसिल कर दिया जाएगा अगर आप फिर भी नहीं माने तो। आपकी आंखें इधर, सर ये चीजें हैं जो बच्चे ना ऐसे बोलते हैं सी एस डब्ल्यू टी दे देंगे, इजी है, I know कि प्रिपरेशन करेंगे, सारी चीजें होगी तो आप जर्नी आराम से कंप्लीट करो। इवन हम ऑफलाइन ऑनलाइन ये 5 से लेकर 10 अप्रैल के बीच में दोनों क्लासेस शुरू कर रहे हैं। इफ यू वांट इंक्वायरी करना है तो अपने रजिस्टर्ड नंबर जो आपको डिस्क्रिप्शन में भी दिया है जरूर कॉल कीजिए। समझिए दोस्तों कि ये ऐसी वाली बात है, ऑपरेटिंग सिस्टम भी यहाँ पे मेंशन है, विंडोज 10 और 11 इसके ऊपर रहा तो ही आपका जो भी फंडा है चलेगा सर, समझिएगा, नहीं तो बहुत ज्यादा दिक्कत आएगी। रैम कितना है sir, four G B plus RAM, I three I five generation, right, ये सारी बा, बाकी चीजें, ठीक है। तो ये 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 आपको सब ना पीडीएफ में भेज दूंगा अपने टेलीग्राम चैनल पे, देख लीजिएगा सर। ये बहुत जरूरी है क्योंकि सर हमको तो लगता है ऑनलाइन मतलब घर पे देना है तो कुछ भी मोबाइल पे दे देंगे, नहीं, वहां पे भी आपको मॉनिटर किया जाएगा। सपोज ये आप लोगों को मैं देख रहा हूँ और चलो अभी मैं कहाँ पे देख रहा हूँ, देखो मैं मेरे सिस्टम में देख रहा हूँ, क्या आपको समझ गया कि मैं कहीं और देख रहा हूँ? बस सर अगर आपको समझ रहा है कि मेरा एंगल अलग है देखने का तो आप मुझे नोटिफिकेशन भेजो भाई कहाँ पे नजर निगाह इधर रखो, अगर और एक दो बार देखा तो कॉपी कर रहे हो, हम ना डिक्लेयर कर देंगे और कैंसिल हो जाएगा एग्जाम। समझिए इस चीजों को। सर इंस्ट्रक्शन कहाँ पे है बेटा, बहुत है ये इंस्ट्रक्शन वाला ही पीडीएफ मैं आपको भेज दूंगा जो सी एस डबल ई टी करना चाहते हैं। आपको दुनिया बोलेंगे भाई चलो ये जनरल, ये पूरा इंस्ट्रक्शन पढ़ लेना, ये सारे के सारे इंस्ट्रक्शन पढ़ लोगे आपके सारे डाउट दूर हो जाएंगे, सारे डाउट्स दूर हो जाएंगे। जो आपको नहीं समझेगा आप डेफिनेटली मुझे पूछ सकते हो, लेकिन ये पीडीएफ में ग्रुप में शेयर कर दूंगा टेलीग्राम चैनल पे। Okay, yes, done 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 done. Sir uh, क्या एक सिंपल सी बात और एक चीज जाता हूं मैं अपनी वेबसाइट को लेके जाता हूँ कि कहाँ पे सारी चीजें आपको अवेलेबल होगी, क्या कैसे क्या देखना है। ये अपना वेबसाइट है।
सर ध्यान से देख लीजिएगा, क्लिक कीजिए वेबसाइट पे, आप पहुंच जाओगे आईसीएसआई के सर पेज पे। यहाँ पे स्टूडेंट आपको दिख रहा होगा, देखिए यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ स्टूडेंट पे। स्टूडेंट पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप इनरोल कर सकते हो, एग्जाम से रिलेटेड इंफॉर्मेशन ले सकते हो दोस्तों। स्टूडेंट पे क्लिक करो तो आपको दिखेगा academic portal, examination, training, C S double E T. ये जो दोस्तों आपको दिख रहा है सी एस डबल ई टी, यहाँ पे आप क्लिक कीजिए, आप लोगों को ये सारी बातें देखो, यहाँ पे दो बातें दिख रही है, reference material, reference reading material करके, और क्या C S double E T bulletin, ये दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट है। बहुत बहुत सर सारी चीजें आपको वेबसाइट पे दी है। मतलब रेफरेंस मटेरियल में आप देखोगे कि आपको मॉड्यूल वन क्या क्या सिलेबस है सर, हम यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, यस कर सकते हो। करंट अफेयर का मॉड्यूल यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। ये तो हो गया पहली बात। दूसरी बात सर, ई बुलेटिन क्या होते हैं एवरी मंथ। देखो सर यहाँ पे आपको दिख रहा है ये फेब्रुआरी, मार्च का भी आ जाएगा, जनवरी, दिसंबर, मतलब आप देखो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी तक उन्होंने बुलेटिन इशू किए हैं। और ये पढ़ना बहुत जरूरी है क्योंकि करंट अफेयर से रिलेटेड कुछ पॉइंट यहाँ पे भी पेपर में सीधा आ जाता है। आप लोगों को मैं बताऊंगा कि लाइव मॉक टेस्ट भी आप दे के देख सकते हो कि कैसे पेपर चालू होता है, सब चीजें आएगी दोस्तों। मैं ट्राई कर रहा हूँ मैक्सिमम चीजें आपको बेस्ट से बेस्ट बता दूं। इनरोलमेंट का फीस सर वन थाउजेंड रुपीज है, बहुत ज्यादा नहीं है करके, तो इसका कोई टेंशन नहीं है। देखो ये C S double E T communique करके ई बुलेटिन आ रहा है और इसमें बहुत सारी बातें अलग अलग लिखी है कि एजेंडा क्या होता है क्या नहीं, परीक्षा पे चर्चा वगैरह वगैरह। ठीक है, बताता हूँ मैं आपको एक मिनट। ये देखो कि पद्म विभूषण किसे मिला, ये करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन है सर, जो आपको कहीं ना कहीं हेल्पफुल रहेंगे। इसके बाद ये हर ई बुलेटिन में कुछ तो एमसीक्यूज देते हैं हर सब्जेक्ट से रिलेटेड। ये लीगल एप्टीट्यूड एंड, अभी आंसर नहीं आएगा लेकिन देख लो, legal aptitude and logical reasoning से रिलेटेड सवाल, इकोनॉमिक एंड बिजनेस एनवायरनमेंट से रिलेटेड सवाल, और हर ई बुलेटिन में भी आंसर दिया हुआ है। तो आपका ये काम है कि आप ये भी देखो। अगर आप ये नहीं देख रहे हो सर तो अल्टीमेटली क्या हो जाएगा कि बस कर रहे सर, पढ़ रहे, लेकिन हमको कोई you know कि सिस्टमैटिक तरीके से ढंग से पढ़ने का अप्रोच नहीं मिल रहा है करके। और ऐसे मत कीजिए दोस्तों, राइट। मैंने आपको सब चीज़ें बताने की कोशिश की है। रजिस्ट्रेशन फीस वन थाउजेंड है सर, आप ऑनलाइन कर सकते हो, एक एग्जाम के लिए वो एप्लीकेबल रहेगा। अ, बहुत सारी बातें वेबसाइट पे ऑलरेडी मैंने आपको बताई है कि स्टूडेंट में जाओ, आपको सारी चीज़ें समझेगी। रजिस्ट्रेशन भी यहीं से करना है आपको, कोई दिक्कत है नहीं। इनरोलमेंट वगैरह वगैरह सारी बातें आपको पता चल जाएगी। मैं वो पीडीएफ भी आपको रैदर यहाँ से मिल जाएगा, टेलीग्राम में भी शेयर कर रहा हूँ। सर करियर कितने लेवल होते हैं? तीन लेवल होते हैं। पहले लेवल तो इजीली आप क्रैक कर जाओगे, उसके बाद सीएस एग्जीक्यूटिव आता है जो मैंने पिछले वीडियो में ऑलरेडी डिस्कस किया। फीस भी बताइए, देख लो करके।
एग्जीक्यूटिव में आपको दो ग्रुप होते हैं, एक ग्रुप में चार सब्जेक्ट, दूसरे ग्रुप में चार सब्जेक्ट, ऐसे आठ सब्जेक्ट के लेवल पे आपको पढ़ाई करनी होती है बेटा, याद रखिएगा। और जैसे ही आप वो कंप्लीट करते हो, आपका सीएस प्रोफेशनल लेवल तीन ग्रुप होते हैं, आपको अपने हिसाब से एक एक ग्रुप देना है दीजिए, आपको साथ में तीनों देने आप दे सकते हो। और सीएस का जर्नी वैसे देखा जाए तो तीन से चार साल में कंप्लीट हो जाता है अगर आप फर्स्ट अटेम्प्ट पास हो रहे हो। और अटेम्प्ट लगते भी है सर तो बीकॉम खत्म होने के बाद एक दो साल में आप डन कर दोगे। लेकिन आप प्लीज इस चीज को ध्यान दीजिए, और भी बहुत सारी चीजें मैं बताऊंगा, सब्जेक्ट क्या है, कैसे है। एक छोटा सा वीडियो था जिसमें मैंने आपको वेबसाइट बताई, एक छोटा सा वीडियो था जिसमें मैंने आपको इंडिपेंडेंट करने की कोशिश की, आप जाइए यहाँ पे भर भर के सारी चीजें दी है, ठीक है। और भी कुछ बातें सीएस से रिलेटेड मैं जल्द ही लेके आऊंगा, लेकिन तब तक के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चलो दोस्तों, ये पे मैं रुकता हूँ, बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।